बचत दे रहे हैं कभी नहीं मॉहमब के ओपर फिजिकल एटैक हुआ नहीं पामें इस साल मक्का में अगर फिजिकल एक होना दा मोहमद प्रिश्टिय॥ अरे इतना फिजिकल अटेक्स वह था कुरान में लिखा वाए टॉर्चर हुआ था पर्सिजुशन वाइब दिलिंग दिखाओ के टॉर्चर हुआ मुहमद को पकड़ा पकड़ा के उसको पीटा मक्का में जो मरेवे जानवर होते हैं उसका गंद डाल दिया था मुहमद के उपर यह तो सब हदीसों में पड़ा वाई वह इमने यार मारा तो नहीं दा चलो मैं इसको भी सही मान लेता हूं लेत्स ऑजीउम जो अलाके तुम खलत болी वो मुहमद पे नी डाला था लेकिन लेत्स ऑज्यूम तुम जो कातल तो पिर भी नहीं चीया दो किnez कि बात रही है अरे भाई बिलाल के कहानी ने सुनी आप कैसे मुसल्मान हो अरे भाई बिलाल किसी का गुलाम ता बिलाल को जिसका गुलाम ता उसका मालिक मारता था मुहम्मद ने अपने साथियों को कभी गुलाम को मारने से मना नहीं किया मुहम्मद ने सिर्फ यह किया आइस्ता मारो अरा मुहम्मद कहता है कि अपनी बीवीों को ऐसे ना मारो जैसे तुम अपने खुलामों को मारते हो क्योंकि बीवी के पास रात को जाकर तुमने ठोकना है उसे ये सही सही हदीश है लेकिन छोड़ो वो टापिक नहीं है अगर मुहम्मद को मक्का वाले कतल करना चाहते वो 13 सालों में बहुत आराम से कदल कर सकते थे उन्होंने नहीं किया ये बिलकुल वही बात है कि मुसले आज उठके बोलते हैं कि हम इंडिया में बड़े हिंदू के नीचे लगे में है ये बिलकुल ऐसी लोजिक है आप लोग सिर्फ और सिर्फ जो है ना वो सिंपती वोट लेना जा बड़ा जुलम हो गया है बड़ा जुलम हो गया अब अगर तुम लोगों को कतल करना होता इन हिंदूं ने तो कब से कर चुके होते हैं सब्सक्राइब करें होते हैं यह साले पागल हैं इनको अपनी हिस्ट्री भूल गई थी इन्हें इनुसो अर्टालिस तक तुम्हों को खतम करते हैं रदकेप देदे के पाकिसान बेजना चाहिए था इंदों ने नहीं बेजा पागल के बच्चों ने अरे टॉपिक पर अजिका बेजना देना नहीं कोई मतलब नहीं परते हैं पर निपराँ अप्डूर अबडल मुझे यह बताओ इस पागल हैं पता ही निप अनपड़ज मुझे पर आइसे करेंगे आइस पर नहींप पता ही नका नहीं पर जाहिल है न उम्मीए न लेकिन कुरान में तो लिखावा है तुम्हें तो पता लग गया है तुम तो छोड़ दो जी साहिल भाई आप कुछ कह रहे हैं हाँ मैं ये कह रहा हूँ अब्दुल चलो इतनी मोटी मोटी बात समझ में नहीं आरी थोड़ा और मैं इनको मतलब थोड़ा लो लेवल की बात करता हूँ ताकि इनके समझ में आ जाए कि आप इस बात से भी अगरी करते हो कि आप ये जंग करके जो आपके हिसाब से हक है उसको फैलाने के लिए आप जंग करके दूसरों की औरतों को आप गुलाम मनाओ उनके साथ सेक्स करो उनको बेचो आप इस बात से भी अगरी करते है ये भी सही है अरे नहीं मैं बिल्कुल सही नहीं है यह तो वार में हुआ था उस ताम मझबूरी थी लेकिन किया ना मझबूरी के साथ कौन सी मझबूरी होती है मझबूरी थी यार यह सूपर चैयर्ट का मैंड़ इसको सेपरें निगा लिए मझबूरी थी सेक्स करना उन लॉंडियों के साथ मैं बोल रहा हूँ है यह स्लेव रखे जाती स्लेव पकड़े जाती है आप लोग उनको जेल में डाल देती है मोहमद ने उनको अपने घर में रखना अब्दूल मैं यही कह रहा था आपको चलो स्लेव बनाए थे तो उनको घर पे रखना जो है मजबूरी थी थोड़े देर के लिए मान लेता हूँ लेकिन क्या उनके साथ सेक्स करना और फिर उनको मार्केट में बेचना क्या यह भी मजबूरी थी और यह सही लगता है आपको बेचने से पहले भी पूछते थे क्या विलफुली बेचना है अब्दूल अरे उसमें सवाल नहीं है अब्दूल मेरा सवाल ये है कि प्रेग्नेंट नहीं है तो बेच तो सकते थे ना आप लोग जो उस टाइम का इसलाम था ना उसको मतलब बिना कॉंटेक्स के बाहर उला करके अब्दूल पहले हाँ पहले ये चीज़ पता लग जाए ना किसी भी जमाने में किसी इनसान को आपने उसके साथ सेक्स करना और उसको बेचना क्या ये इनसानियत के मताबिक है और अपने माँ बेटी को मेरे सवाल करने से पहले खुद अपने जहन में बात रखना कि क्या मैं अपनी माँ बेचन बेटी के साथ भी ये मामला पसंद करूंगा फिर उसके बाद में जवाब देना है अपने बाद में बाद में बाद में बाद में बचा रख लेते हैं ये आप लोगों की उकात है ये मुहमद साब की उकात है सुने लिपने माजा दोज़ार पांच सता रहा है हाँ अब अब अब्दुल कि आपका जवाब नहीं आया कि यार इतना क्या सोचते हो फटाफट जवाब दो यार फिर दूसरे को भी बात करना है हम तो तुम्हारी गैरत को जगाना चाहरे बस अरे अब्दुल क्या सो गया क्या है यह चीज़ तो गलत है अब्दुल तरीका गलत है अब्दुल तरीका गलत है बोल रहे हो ना जी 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 तो भाई फिर इसलाम में क्यों है यार अब बताओ अब इसलाम मैं आपको गिनाता हूँ कि हमारी क्या बात हुई science के हिसाब से Quran गलत उसके बाद फिर वो जो Quran की बाते हैं उसके हिसाब से खुद Quran contradict कर रहा है detail में बताने वाली बात करता है लेकिन है नहीं उसमें भी आपने हमारे साथ माना उसके बाद इंसानियत के पहली उसे देखे तो आप अभी यहाँ पे आपने खुद कहा के हाँ यह गलत है तो भाई आप क्यों हो इसलाम में इसका जवाब दे दो अरे जल्दी जल्दी जवाब दो ना यार अब्दूल अब्दूल आपको अब्दूल इनके पास जल्दल आया वह समझता हूं कि इनके पास जल्दल आया वह समझता हूं कि आपके पास फाइनल उजद क्या रहेगी है इस दीन में रहने के लिए एक और चांस आपको मुझे पता है कि बहुत सरे लोग बोर हो रहे होंगे इस वकर उन्हें लगनी रहोगा लेकि जो हमारा वह नहीं समझता है इस वकर हो गया रहा है तो भाई मुझे पता है कि आपको फाइनल हुजद क्या रहेगी है अंगर अब अब है अगराव रोना हारा है तो क्या पातीया माइकान म्म्मी रूठ करके रो सकते दिल की भढदास निकाल सकते आपको बच्पन से लेकि अब तक जितना कुछ अब उताया गया titt Сам tip ने मुझे किसी ने कुछ नहीं बताया मैं ने खुदी सर्च किया है पूरा ने सर्च किया आपने वही कह रहा हूं लेकिन अब भी भी आपके पास कोई है आर्ग्यूमेंट जिसका आप चाते हैं कि अभी भी देश्कता हूं अब्दुल भाई चलिए मैं इस हदीश को देखता हूं कि क्या है इसमें अच्छे यह देखने की जरूरत तब पड़ती जब आपको यह जो एक्च्छल कॉंसेट आपको पता है उससे हट के अगर हम बताते तो आप कह सकते थे कि ठीक है मैं इन आहादीश को देखूंगा लेकिन यह कॉंसेट आपको पता है कि यह है सेक्स हुआ है बेचा गया है तो इसमें मस्जीद आपको क्या देखना है मुझे पता नहीं बड़ यू कन टेक यूर टाइम अच्छा मुझे बता है अगर आपका स्लेव भाग जा तो आप क्या करेंगे उसके साथ भाग जे और आप उसे पकड़ ले तो क्या करेंगे उसक अच्छे इंसान है और आम सौरी के शुरू में थोरा से हसा मैंने का आपके साथ थोरा सा मजाग को राया लेकिन सीम्स लाइक यूरा वरी जेंटल परसन बहुत आप जेंटल इंसान है मैं आपसे माजरत करता हूं तो मुझे बताईए कि अगर आपका स्लेव भाग जाए आ जरार उस तो नरेट फ्रॉफित स्लेव एफ असलेव रंस अवे नो सलाह विल बी एक्सेप्टेट फ्रॉम उसकी तरह से कुई नमाल इस अपने होगी और अग्रों मरेगा तो वो जहन्नम में सड़ेगा वो एक काफिर की तुरू मरेगा असलेव जरार रहन वे ही काट हिम इन स्ट्रक इस डेक्ट के लिए उसने उसके एक स्लेव भागा मार दिया उसने पकरा और उसको मार दिया मार दिया मार दिया आपको बच्पन से ये पढ़ाया गया है कि स्लेव को अजाद करो तो क्या होएगा सवाब मिलेगा राइट पढ़ायागए नए ये स्लेव को अजाद करने पे सवाब मिलीगा भाई राईट जी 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 कुरान में आई है यह देखें आपके मुहम्मद ने क्या कहा सही बुखारी के अंदर मेमुना मुहम्मद साब की एक वाइफ है क्यारा बीवियू में से एक है इसने एक अजादी दी अपनी स्लेव गर्ड को एक अपनी हुलाम औरत को अगर तुम अपने किसी मामुजाद मामु को दे दे दी तो तुम्हें ज्यदा सवाब मिलता अजर मिलता अजर सवाब आप तो बच्पन से पढ़ रहे हैं किस लेव को अजाद करने में ज्यदा सवाब है मुहम्मद कह रहा है कि अपने खांदान में से किसी को दे दो ज्यदा सवाब है जी ये तो कॉंटर डिक्शन है बिल्गूल और ये सही बुखारी है बुखारी है कुरान के बार सबसे इंपोर्टन हदीश के किताब बुखारी है और ये सही बुखारी है और बोल भी कौन रही है, मेमुना, नभी पाक की अपनी बीवी, आपकी उम्मल मौमिनीन, आपकी वालिदा सर आप स्लेवरी के उपर इसलाम में इतना जूड बोला जाता है, इतना जूड बोला जाता है, इतना जूड बोला जाता है, जिसकी इंतहा कोई नहीं इस्लामिक कॉनसेफ्ट कुछ और बोलते हैं, हमारे मुली मुफता कुछ और बोलते हैं इन चीज़ों को सोचिएगा, इस ट्रीम को बार बार देखिएगा और नेक्स टेम ज़रूर जुड़िएगा जुड़के बताईएगा, मतलब क्या चेंज़ेस आपको फील हो रहा है मतलब जो भी आपके दिमाग में चलेगा, आप ज़रूर बताईएगा क्योंकि देखिए बहुत इंपॉर्टन है अब्दुलबाई अच्छा अब्दुलबाई कल ना मेरे चैनल पे तौहीद के उपर स्ट्रीम है ज़रूर जुड़िएगा क्योंकि आपकी जो बेसिक आर्गिमेंट है इवेंचुली इन तमाम लॉजिक से अटके जो स्पिरिच्वल आर्गिमेंट है आपका वो है तौहीद का एक अल्ला की प्रस्तिश का कल मेरी उसके उपर स्ट्रीम है ठीके तो ज़रूर जुड़िएगा कल हम तौहीद के इस टौपिक उपर स्ट्रीम करेंगे मेरे चैनल के उपर एडम सीकर उर्दू के उपर ज़रूर जुड़िएगा वो final nail on the coffin है basically आपके लिए अगर आप समझ सकें सी इसको science ने इस कुरान को proof नहीं किया humanity कुरान और इसलाम से proof नहीं होती और जो final spirituality है वो तोहीद की वो कुरान और हदीस से मैं कल demolish destroy करना चाहूंगा और दिखाऊंगा आपको इसलाम तोहीद नहीं प्रीच करता ये मुले तोहीद प्रीच करते इसलाम नहीं करता कुरान नहीं करता हदीस नहीं करती मुले करते नहीं humanity को तो करना चाहिए अगर humanity नहीं कर रही तो फिर तो कुरान नहीं कर रहा है अच्छा मौमिन और मुसल्मान में फराग कि मौमिन जो एक्चुल में बिलीव करता है कि जज्मेंटे मौमिन पक्के वहला मुसल्मान होता है ना जी सूरह मौमिन ही ने आपके सामने कि मौमिनों प्रूलर आफ मौमिन क्या कहता है यकीनन फलाप आई एमान लान मौमिनों ने मौमिनों ने फलाप आई मौमिन क्या कैसे फलाप आई अपनी नमाज खुशू से पढ़ते हैं यानि के अच्छे तरीके से नमाज पढ़ते हैं जकात देते हैं और बक्वास बाते न मुलकाति एमान हूँ सवाए अपनी बीवियों और अपनी गुलाम औरतों के तो गुलाम औरते आप डिंडॉंग मचाएं उनके साथ अल्ला ने आपको खुली पर्मिशन दी ए अपन पर्मिशन आपने जंग में गए जो पहले विल आपका आर्ग्यूमेंट था कि वो तो मज मजबूरी है मजबूरी नहीं है बही एक लिर्की आपको पपू लगी है आप अपने घर में गुलाम को दर पर रख लिया आप उसे डिंडॉंग मचा रहे हैं जिसके बाप को आपने मार दिया जिसके खावंद को आपने कतल कर दिया मिदानी जंग में जहां उसका में यहां आपका प्राइविट पार्ट को इतना बेहतरीन किसम का है कि उसको ऐसी प्लैयर दे रही है जो उसके अपने अपना खावंद नहीं दे सकता वो वो खुलाम है शी केंड़ाट से वर्ड पुराने जमाने के अगर आप गुलाम देखें वो कुछ नहीं कर सकते हैं स्लेव में और नोकर में जो मारे घरों में काम करता है तो बहुत फरक होता है नोकर ने वापस ले जाना है चाहिए वो आप साल दो साल के लिए भी क्यों ना ले आए हूं इंडिया पाकिस्तान में हम नोकर साल के लिए भी अकठा ले लेते हैं उसे साल के लिए पूरी कि तुक अपने प्राइवेट पार्ट के साथ कर बीवी और स्लेव के साथ मुमिनों को कह रहा है एहले इमान को नहीं कह रहा है मुमिन मुमिन की क्वालिटी है तो भाई यह सारी बाते सोचिए समझिए आई नो कि आपके सब्सक्राइब लग रहा है और कल जरूर आईएगा इसलिए मैंने जब इन्होंने जब पहली चीज़ को इन्होंने एक्सेप्ट किया था मैंने तभी बोल दिया था ना कि अच्छे भाई है यह क्योंकि समझ में आ इस वज़े से हमने इनको टाइम भी दिया वरना इतना लोगों को टाइम हम देते भी नहीं है ओफ टॉपिक जाके हमने हाँ यह सोचा के चलो किसी तरीके से इनका जहन जो है खुल जाए बिल्कुल दुरस रुआ है साहल बें इसलिए तो मैं कहता हूँ जिस एंगल पर आप सोच सकते हैं मैं दिस हो सकता मैं बड़ा कैलकुलेटिक जलता हूँ मैथमेटिकल जलता हूँ आप लॉजिकली बहुत अच्छी जलते हैं और यूवर राइट उस वकत मैं कहता है या सा जरूर अकेले में और उसके बाद कल की स्टीम में आप जरूर आना लेकिन कल नो बजी स्टीम रहेगी आडम की मैं भी रहूंगा जरूर आईगा साहिल भाई अचा एक सब्सक्राइब आपके पास मेरे यूट्यूब चैनल है कि नहीं है जी है ना बस पेतरी एडम सीकर उर्दू पे कल स्टीम रहेगी जरूर जुरूर यह आपका इंजार करेंगे ठीक है हामका फांडेशन भाई आपको कुछ आड़ करना था बोलिए जो आपके सवाल थे उसका जवाब उनों देती है मैं ज़्यादा कुछ आपसे बात नहीं करूँगा सिर्फ दो लाइन आपको बोलूँगा भाई देखे भाई आप परहे लिखे हो एक अच्छा एजुकेशन आपमें लिया है और बोलते हैं कि आपका दिमाग भी बहुत साफ सुतरा है दिल भी बहुत साफ सुतरा है भाई तो आपको सिप चीजे आपको समझ में आ रही है सिप आपको उसके पर भरोसा नहीं हो रहा है अपने दिल की सुनिए और उसके पर भरोसा किजिए कि ऐसा कोई इंसान हो सकता है या अल्ला ऐसा हो सकता है जिसने दुनिया में ऐसे इंसान को भीजा है जो लोगों को मानने का अपने दिल से सोचिए बाकि आप इस बोलते ना जल दल से बहुत जल्दी निकल जाएंगे भाई बस भाई मैं यही बोलना चाहता था बाकि आप एबास सोचिए और कल एडम भाई के स्ट्रिम पे जॉइन कीजे और मैं तो यही चाहता हूँ भाई जैसे मैं इस बल दल से निकला आप इस बल दल से निकलो भाई थांकि बाई बहुत जादा शुक्वी आपका बहुत गलस लेप रीडमेंट है विलकुर जी एबसलीटी एबसलीटी बिकल द्रस रहूएं आप ने थांकि यु मेरे बाई कल हम लेकिन इंतजार करेंगे कल जरूर आना ठीक है अबदुल भाई जी और अगर आउट अफ टॉपिक भी सवाल होगा तो कोई बात लेकर आना हाँ हाँ कोई भी सवाल होगा कुछ भी ऐसा लास डाउट आपका रहेगा स्टॉंगेस पॉइंट आपके पास अभी भी कुछ रहेगा तो आप कल स्ट्रीम में आके पूछ सकते हैं और मुझे कोई मसला नहीं मैं तो हीद वली स्ट्रीम दुबारा कर लूँगा मुझे कोई परवा नहीं है इस चीज़ की हाँ ठीक है आप मेरे पास चाहिए आप दो घंटे बैठना तीन गंटे बैठना जो भी डूट यह थे हमारे अब्दुल भाई और बहुत अच्छे इंसान मैंने पहले ही प्रिडिक कर लिया था कि अब्दुल भाई बहुत एक अच्छे इंसान है और जैसे जैसे डिसकेशन आपने देखा कि कहा से साइंस से शुरू हुई पिर होते होते किस एंगल पे घुमी किस मोड पे गई फिर वहां से कहां गई और लास्ट में उसका फाइनल आउटकम क्या हुआ आप लोग के सामने है तो जितने लोग देख रहे हैं आप सोचिए कि अगर इस तरीके से जैसे हमारे अब्दुल भाई है उस तरीके से बाकी जितने मुसल्मान है अगर उन तक आप हमारी ब अब्दुल से डिसकेशन पूरा हो जाया उसके बात में कहूंगा तो अभी तक जितने लोग देख रहे हैं जिन्नों अभी तक वीडियो को लाइक और शेर नहीं किया है प्लीज लाइक और शेर कर दे कुछ सूपर चैट्स ले लेते हैं और उसके बाद फिर हम दूसरे मु बैटके दारू और तंदूरी चबा रहे हैं कमीर भाई यही तो आइडम ने भी बताया ना के आम तोर पे जो नौकर होते हैं वो उनके साथ वैसा मामला नहीं है जो एक कॉंसेप्ट इसलाम स्लेव के साथ देता है अनॉनिमस जो कह रहे हैं एकस मुस्लीम अब्दूल थैं एकस मुस्लीम अब्दूल भाई थैंक्स पॉर जोइनिंग एकस मुस्लीम अब्दूल बनके ही आएंगे बुड़े वाली बुडिया कह रही है आडम आडम को यू स्पीक व्हार्ट सम्ताइम गेट आगर देफिनेटल रॉगंट नो डाउट अगर कोई आडम को एरोगंट मानता है उसके अंदास के वज़े से बेक को लगता है कि वो बहुत बड़ी बेवकूफी कर रहा है I mean he then he cannot understand people मेरी चल अजया एंडम मतलब बताता हूं कि पीछे जो है अपने कई सारे संपोर्टर जो अपने कॉमन संपोर्टर तो वह थिस्कोड इसकॉड पर और मुझ से भी फोन वोन पे बात करते हैं तो कभी-कभा डिसकेशन में निकल जाता यार आडम तो वहाँ पे एक कॉमन होती है आडम कितना मतलब एकदम एग्रेसिव है, सब है लेकिन एक बात कॉमन हम इस पे आते हैं कि आडम एग्रेसिव है, कुछ भी है दिल का वड़ा साफ एड़ अरे, तेंक्यू यार ये बात मेरी कई लोगे के साथ डिसकेशन है, तो अगर कोई इनसान को परक सकता है और वो एडम को सुनके अगर ये उसकी परक है कि एरोगेंट है तो आप तुमको फिर परक नहीं है लोगों की मुमिनों के सामने कि मुझे साइंस में मच जोड़ो कभीर भाई के रहे है साहिल भाई, अरे मेरा भी यार कभीर, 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 कभीर नाम ले लिया और आपने इतना कॉंटिबिशन के आपका बहुत शुक्रिया लाल कृषन देवदास के रहे है जल्दी बोल कल सुबह पन्वेल जाना है एगनॉस्टिक एटिएस के रहे है एडम सी का जिन्दावाट थैंक यू थैंक यू सर, थैंक यू अपके कॉंटिबिशन का बहुत शुक्रिया कभीर भाई के रहे है वन मिलियन चाए भाई नेक्स सिक्स मंच में सब्सक्राइबर नौकर अपनी ड्यूटी करता वो फ्री है उसका सब राइट जितना मेरे को उतना उनको भी है बहुत शुक्रिया चलो अभी कुछ मुमिन ले ले लेते हैं बाकी के सुपर चार्ट समभाद में लेंगे वरना जो है लोगों का फ्लो जो है वो कतम हो जाएगा आज अच्छा मुमिन साब भी मेरे ख्याल से पढ़े लिक्ट है यार सच्चा मुस्लम आपको बहुत पुराना हमारा तो मैं इस शच्चा मुसलिम भाई यह जब हम तो बहुंक है हुझी कज्चा मुमीम साब तो नहीं गया है यह भी भाई ने कबाबों की बात किये ह्या न ुमैरे जब है तो यह वैसे तो कबाब हम बनाते हैं वो उस पर अपना जिए पर गरिल पर ग्रिल को कहते हैं लेकिन अब यह जी भाई आपका है लो आगे एक सब्सक्राइब के तो कबब सुनके मेरे दिल में इतनी कबब्सक्राइब की तबना होगई कि मैंने फ्रीज़र से ख़ब निकाले और मैंने उसको ओवर्न में डाल दीया मैं का बेक का लैते हैं अंगी Ord करने कर ने कि दिल नहीं कर रहा एक है मरस्फ टाम लगता है उसको चलाने में मैं तो तू कबाब खा और मेजे भी भूक लग रही है मैं आलू भूजिया का रहा हूं इदर अरे आलू मुझे छोड यार क्या तु गरीब इनसान आलू मुझे खाएगा अरे यार कबाब कबाब किसे ने कबाबों की बात की थी किस ने भी सुपटर दिया ना कबाबोंगा उसकी वैसे कबाब दिल